यूपी के अमेठी में केंद्रिय मंत्री स्मृती इरानी का घर बनकर तैयार हो गया है आज अपने इस नए घर में स्मृती इरानी ने पती जुबिन इरानी संग विधी विधान से ग्रह प्रवेश किया वैदिक मंत्रों के साथ मृती रानी सिर पर कलश रख कर अपने नए नवेले घर में दाखिल हुई इससे पहले पूजा अर्चना हवन समेत कई रस्में अदा की गई बाबा माकाल के दर्बार से यहां पर वास्तु पूजन के लिए आए गए हैं भगवान की दो दिवसिये वास्तु पूजन की गई है संपूर्ण विदान के साथ में वास्तु का पूजन किया गया है यहां पर एक छोटे से मंदिर का निर्मान किया गया है जिसमें शुबपरिवार है, दुरुग़ा है, राम परिवार है इस तरह से संपूरने यहाँ परिवार का इस्तापना की गई है ब्रातक काल से ही не ourselves इंदर बान प्रविष की गया है गर के अंदर वास्तु का प्रवेस किया गया है महीला थारन जिता की कामना तो को पूर्ण करने का संकल परिया है कि इस दरबार में जो प्याओ की कामना है पूर नो हो इकाना माहत्व है वह कुछ स्थाइक अंदर नहीं आए अंदर भीघर प्रवेश। कि इस घर के अंदर पूरी पूरी प्रवेश किया गया है कि बता दें कि हिंदू रीती रिवास से केंद्रे मंत्री व अमेठी की सांसद ने अपने नए आवास में प्रवेश किया पूजा पाट के बाद पहले उन्होंने पूजित कलश सिर पर रख कर घर के चारो तरफ परिक्रमा की फिर पती जुविन इरानी के साथ घर में दाखिल हुई इस दौरान बड़ी संख्या में उनके समर्थक भाजपा के कारिकरता और अन्य लोग मौजूद रहे इस से पहले समर्थी इरानी और उनके पती हवन पूजन में शामिल हुए और देखते रहें श्रेश्ट भारत